नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news और मैं हूं यति आपके साथ। साल 2022 में bollywood के टॉप स्टार्स की कमाई घटी है, क्योंकि पिछले कुछ समय में देश में bollywood के प्रति बेहद गुस्सा और नफरत देखने को मिल रहा है। जैसे ही bollywood फिल्मों की अनाउंसमेंट करती है, वैसे ही उन्हें बॉयकॉट करने की मांग शुरू हो जाती है। वहीं दूसरी ओर साउथ की फिल्मों और साउथ के स्टार्स को सोशल मीडिया और अन्य जगहों पर लोगों द्वारा खूब पसंद किया जा रहा है। लोग हिंदी फिल्मों को देखे बिना ही उन्हें पूरी तरह से बॉयकॉट करने पे तुले हुए हैं। इस बॉयकॉट की आग में अब तक बहुत से फिल्मों के नाव डूब चुकी है। इसी के बीच मधुर भंडारकर की फिल्म इंडिया लॉकडाउन की चर्चा इन दिनों काफी तेज हो रही है। इस मूवी में bollywood के साथ बिहार की भी कलाकार हैं जो दिखाई देने वाले हैं। बिहार में भी ऐसे बहुत से टैलेंट हैं जो देश विदेश में हर जगह जाकर बहुत नाम कर रहे हैं। देश की तमाम मिस इंडिया प्रतियोगिताओं में जीत का परचम लहराने वाली सुंदरियों bollywood में आती रही हैं। इनमें अब एक और नाम प्रतिभागी का जुड़ने जा रहा है जो बिहार के पटना की मूल निवासी हैं। सिर्फ यही नहीं, वे पूर्व मिस इंडिया इंटरनेशनल भी रह चुकी हैं। इनका नाम आयशा एस एमएम है। आपको बता दें कि वे 2015 में मिस इंडिया इंटरनेशनल भी रह चुकी हैं, जिसके बाद उन्होंने टोक्यो में मिस इंडिया इंटरनेशनल 2015 में भारत का प्रतिनिधित्व भी किया था। बात करें उनके पढ़ाई की तो 26 साल की पूर्व मिस इंडिया इंटरनेशनल आयशा ने एरो टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। 2012 से मॉडलिंग कर रही आयशा की शुरुआती पढ़ाई पटना के विद्या मंदिर से हुई। उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई कोलकाता से की है। इसके बाद उन्होंने फैशन और मॉडलिंग के जरिए bollywood में एंट्री मिल गई। बिहार की ये बेटी bollywood में अब अपना नाम करने जा रही है। ये फिल्म मुंबई के कमाठीपुरा के दे मंडी पर आधारित है, जो कि रियल लाइफ स्टोरी है। इस फिल्म में चार प्रमुख किरदारों को अलग-अलग कहानी है, जिसके जरिए भारत में कोरोना महामारी के दौरान लगे लॉकडाउन की कहानी को बयां किया गया है। खबरों की माने तो इस फिल्म में आयशा का रोल एक सेक्स वर्कर का है। इस रोल के जरिए महामारी के दौरान सेक्स वर्करों की दुर्दशा पर फोकस किया गया है। आपको बता दें कि इस मूवी का ट्रेलर जी फाइव पे लॉन्च कर दिया गया है। वहीं जब फिल्म के बारे में आयशा से बात की गई तब उन्होंने बताया कि मेरा किरदार मुंबई में कमाठीपुरा के एक सेक्स वर्कर का है। सच्ची घटना से प्रेरित अमित शाह जोशी और आराधना शाह द्वारा लिखित इंडिया लॉकडाउन फिल्म चार समानांतर कहानियों पर आधारित है। इस फिल्म में चार प्रमुख किरदारों की अलग-अलग कहानी है, जिसके जरिए भारत के कोरोना महामारी के दौरान लगे हुए पहले लॉकडाउन की कहानी को बयां किया गया है। इस फिल्म में उनका रोल छोटा है, लेकिन उन्हें उम्मीद है इसके बाद नए अवसर भी जरूर सामने आएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Bihari news. धन्यवाद।